कह सकते हैं कि राइंतिक बहस में एक मुद्दा सबसे इंपॉर्टेंट एटिन और सौधेस के दर्सकों के लिए कि आखिर अगर यह रुजहान नतीजों में बदलते हैं तो बाजार का क्या होगा और बाजार को समझना हो तो बीबेक से बहतर कौन सकता है बीबेक कारवा मां स सकता है यह रुजहान अगर नतीजों में बदलते हैं तो बीस अगार पांसो दूर नहीं है या 21 जो पीन कोड हमने बनाया है इत्रों सोधोस का पीन कोड 21 यह निप्थी का यह आतावाद दिखेगा सुप्रबाद सभी को देखिए मुझे लग रहा है कि जो exit polls बोल रहे थे उससे अभी तक के रुजहान बेटर है क्यों बेटर है क्योंकि राश्तार में 50-50 बोल रहे था सारे के सारे exit polls और मंद्यप्रदेश में भी यही बोल रहे थे अब मंद्यप्रदेश में 17 साल एक CM रहके वापस अगर वही पार्टी जीतती है तो यह बहुत बड़ा achievement होगा और यह बहुत बड़ा positive है 2026 के चुराव के लिए हाँ यह मैं भी मानता हूं कि इसको मैं semi final नहीं मानता हूं क्योंकि अभी historically देखा गया है कि जो जनता है वो state elections में experiment करने के लिए generally ready रहती है लेकिन जब मुद्दा आता है central election का तब वो देखते हैं कि कौन face है उधर और कौन PM face है उस basis पे voting होती है तो पहले हमने एक state election में देखा है कि state में दूसरी पार्टी जीती और central election में दूसरी पार्टी जीत गए भी जीत गए तो यह possibility है तो यह बहुत बड़ा positive है आज के जो बहुत ही positive लेगा अब बात करें अगले 6 मिने की तो 6 मिने मुझे लगता है कि 21000 भी आपको पार करते हुए दिखाएगा प्री election रैली आएगी लेकिन आप अगे बहुत ही short term की बात करते हो मंडे या Tuesday की बात करते हो तो मार्केट इसको इस तरीके से भी ले सकता है कि buy on rumor and sell on news तो exit poll देखके बजार उड़ी उपर चड़ गया ताथ पोड़ा तो हो सकता है कि Monday थोड़ा बहुत profit booking भी second half में आपको देखने को मिले तो यह तो बहुत short term की बात कर रहा हूं लेकिन हाँ मैं बहुत positive हो बजार पे और मुझे लगता है कि 2024 का यहां से एक मतलब लकीर की लकीर तो चालू हो गई है बन नी तो overall 21,000 यह पॉसिबिटी आपका पिंपोड अचीव हो जाएगा